हलो एवरिवन, वेलकम तो स्टड़ी आईक्यू स्टड़ी आईक्यू के इस वीडियो में मैं दूसरा हफता शुरू करता हूँ दिसंबर का ये है भाग एक इसमें मैं दूसरे हफते के लगबग 90 कोश्चन कवर करूँगा और इसका पार्ट टू भी आएगा 20 तारिक से पहले क्योंकि 20 तारिक को आपका RBI Assistant Men's का एक्जाम है SSC, BANKP और UPSC के लिए हमारे Pen Drive Courses उपलब्द हैं इसके लावा DSSB, Sociology Optional, Maths Optional, Philosophy Optional के लिए भी Pen Drive Courses उपलब्द हैं और भी बहुत सारे Courses हमने लॉंच किये हैं, आप भी हम गुजरात PSE का Courses लॉंच कर रहे हैं GPSC का, गुजराती के अंदर, तो कोई भी आप Pen Drive Courses खरीदना चाहते हैं, तो हमारी website studyiq.com पर जा सकते हैं आप Instagram पर मुझे follow कर सकते हैं, Instagram पर मैं आपकी सारी queries आंसर करता हूँ, आप मुझे direct message भेज सकते हैं, यह मेरी ID है Tireless Soul या फिर आप Twitter पर भी मुझे message भेज सकते हैं, गौरवगर 8888 चले शुरू करते हैं, होकी वर्ल लीग फाइनल, भूवनेश्वर में हुआ था, यह फाइनल उडिसा की राजधानी है भूवनेश्वर, यह किस ने जीता? यह जीता उस्ट्रेलिया ने, उस्ट्रेलिया ने हराया फाइनल में अर्जेंटीना को, और इंडिया रहा तीसरे नंबर पे, यानि इंडिया ने जीता ब्रॉन्ज मेडल अर्जेंटीना की राजधानी है ब्योनोसाइरेस, औस्टेलिया की है कैन्बरा, नेधरलेंड की है एम्स्टरडेम और उडिसा के अंदर सिमलीपल, वाइल लैफ सेंचुरी है, भीतरकनी का नेशनल पार्क है और गहिर मटबीज है, जहाँ पे ओलिव रेडले टर्टल आपको मिलते हैं अभी अभी दस्वा, एशियन एर गन शूटिंग चैंपेंशिप खतम हुआ है, वाको सिटी जापान में इसमें भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं, यह है भारत की खिलाडी हीना सिद्धू, और यह है जित्तू राए भारत ने जीते है टोटल 21 मेडल, 6 गोल्ड मेडल और 8 सिल्वर मेडल और 7 ब्रॉंज मेडल, तो टोटल हो गए 21, अब पूछा एक गोल्ड मेडल कितने जीते हैं, तो आंसर है 6, यह वाको सिटी जापान में ही होगा, ओलम्पिक खेल का भी शूटिंग चैंपेंशिप इसी सुशिल कुमार, सुशिल कुमार यह दो ओलम्पिक्स में एक सिल्वर और एक ब्रॉंज मेडल जीत चुके हैं, और एक बात याद रखिए, मैरी कॉम ने भी रिजाइन कर दिया है, नेशनल अब्जर्वर फॉर बॉक्सिंग के लिए, तो दो खिलाणी ने रिजाइन किया ह सुशिल कुमार ने रेसलिंग से, पहले भारतिये कौन बने गोल्ड मेडल जीतने वाले, वर्ल्ड पैरा स्विमिंग चैंपियंशिप जो मेक्सिको के अंदर हुई, इनका नाम है कंचन माला पांडे, यह पहली दिव्यांग एथलीट है भारत की जिनोंने गोल्ड मेडल ज बोलते हैं, उसमें 470 मंडियों में भुगतान जो होगा electronically वो यह बैंक करेगा, यह बैंक है ICICI बैंक, यह domestic systemically important बैंक है, चंदा कोचर है इसकी managing director, president और इसके अलावा जो domestic systemically important बैंक है, वो है HDFC बैंक और State Bank of India. Scientist ने अभी अभी एक जो lion होता है, जिसे हम बोलते हैं share, share की नई परजाती के जिवाश्म खोजे हैं, जो कहते हैं कि आज से लगभग 2 साल, 2 करोड साल पहले लुप्त हो गया था, यह एक विचित्र तरह का share है, यह कौन से देश में इनोंने खोजा है, यह खोजा है New South Wales के researcher ने Australia के अंदर, याद रखिए, और यह एक जगा है जिसे बोलते है River Sliya, यह एक World Heritage Site है Australia में, Queensland के अंदर, वहाँ पे खोजा है यह, River Sliya के अंदर, एक रिपोर्ट आईए जिसका नाम है Office Space Across the World 2017, इस रिपोर्ट को दिया है कुश्मेन एंड वेक फिल्डे, इसके हिसाब से पूरी दुनिया में 84 वे नंबर पे और भारत में सबसे महेंगी जगा कौन सी है, कौन सा शहर भारत में सबसे महेंगा है, यह है Delhi NCR, दूसरे नंबर पे है बांधरा कुरला कॉम्पलेक्स, जिसे बोलते है BKC Short में, मुंबई के अंदर, और पूरी दुनिया में सबसे महें होंग कॉंग और महापे कारे कर सकेगी ये on the spot food safety test कर सकती है ये launch करा है गोवा ने मुख्यमंत्री है मनोहर पारिकर और गवर्नर है मृदुला सिन हा तो गोवा में किया है 45 लाग रुपे की एक बस आती है Human Rights Day ये किस दिन मनाया गया मानवादिकार दिवस ये 10 दिसंबर को मनाया गया और इस बार इसका theme था Let's stand up for equality, justice and human dignity यानि हम बराबरी के लिए justice नयाय के लिए और human dignity के लिए हमें सब को एक साथ खड़े होना चाहिए जा रास सुंदरसन इनका निदन हो गया ये मशूर क्या थे ये एक लेखक थे, पत्रकार भी थे तो आंसर है writer writer थे और भकियम रामा स्वामी इनका एक दूसरा नाम भी था भकियम रामा स्वामी पहला अंतराश्ट्रे सम्मेलन sports medicine and sports science यानि साई कौन जिसे short में बोलते हैं उसके लिए हमारे खेल मंत्री राज्यवर्दन सिंह राठोर ने उसका उधगाटन करा, कहां पर ये हुआ ये हुआ, अभी अभी नई दिल्ली के अंदर राज्यवर्दन सिंह राठोर जो है 2004 के जो Athens Olympics हुए थे उसमें silver medal जीता था, shooting के अंदर इन में से कौन सा भारत का शहर है जो United Nation Environment Report में जिसका नाम आया है पूरी दुनिया के पाँच उन शहरों में जिनोंने solid west management को सब बहुत अच्छा तरह से handle किया है यानि west जो निकलता है सारा उसे अच्छे से manage किया है ये है अलाकुजा अलापुजा है केरल के अंदर इसे हम अलैपी भी बोलते हैं वैसे अलैपी और बाकी जो चार शहर है उनके नाम भी आपको पता होने चाहिए एक है उसाका जापान में ये लिख लिजे कहीं पे ये बहुत important है स्लोवीनिया में है वहां की राजधानी उन्होंने राहूल गांधी को अपना प्रेजिडेंट बना दिया सोनिया गांधी ने अध्यक्षपत से इस्तिफा दे दिया है तो सोनिया गांधी कितने साल तक कॉंग्रेस की अध्यक्ष रही ये रही 19 साल 19 years रही ये और कॉंग्रेस जो थी उसके founder थे एलन ओक्टावियन ह्यूम एयो ह्यूम 1885 में जो हमारे खेल मंत्री है राज्यवर्दन सिंहरा ठोर उन्होंने खेलो इंडिया प्रोग्राम लॉंच करा है 2017-2018 से 2019 तक यानी अगले दो साल के लिए कितना पैसा खर्च करेगी सरकार खेलो इंडिया प्रोग्राम पे 1756 करोट रुपे खर्च करेगी एक बात याद रखिए 2018 को खेल का साल मनाया जाएगा इट विल बी सेलिब्रेटेटेड एज इयर ओफ स्पोर्ट्स BJP के सांसद नाना पटोले इन्होंने अभी स्थिफा दे दिया है इन्होंने अभी स्थिफा दे दिया है कौन सा देश है जिसने एक $1.15 billion development policy लोन लिया है World Bank से यानि World Bank ने इस देश को लगबग 9000 करोड रुपे का लोन दिया है ये दिया है अभी-अभी इजिप्ट को इजिप्ट की राजधानी है केरो, यहां की मुतरा है Egyptian Pound, यहां पे मिस्टर में पिरामिड भी है, इजिप्ट को हिंदी में मिस्टर बोलते है नील नदी भी यहाँ पे भैती है, ताहरीर स्कुएर भी यहाँ पर है, इजिप्ट ने वैसे क्वालिफाई कर लिया है वर्ल्ल कप के लिए पहली बार, वर्ल कप जो फुटबॉल का होगा 2018 में रशिया में, इजिप्ट के एक खिलाडी है मुहम्मद सला, जो लिवरपूल फ जंगाली है, उमा, शंकर ने, अब आपके लिए आज का पहला सवाल, Reserve Bank of India में कितने Executive Director होते हैं, क्या आप कमेंट्स में लिए कि बता सकते हैं, लाल जी सिंग इनका निधन हो गया, ये प्रसिद्ध क्या थे, इनको DNA Fingerprinting का जनक बोलते हैं भारत में, वैसे DNA Fingerprinting जो शुरू और DNA Fingerprinting भी बोलते हैं, ये Center for Cellular and Molecular Biology यानि CCMB हैतराबाद के Director भी थे, बनारास Hindu University के Vice Chancellor भी थे एक समय, पदम श्री भी ने मिला था, फीफा जो फुटबॉल की governing body है, उन्होंने दो साल का प्रतिबंद लगा दिया था, एक देश के उपर की वो फुटबॉल नहीं खेल सकते अंतराश्रियत टूर्नमेंट्स में अब वो प्रतिबंद हटा लिया है, तो कौन से देश पर से प्रतिबंद हटा लिया है, ये देश है, कुवेथ, फीफा के प्रेजिरेंट है जियानी इन्फेंटीनो, फीफा का फुटबॉल वल्लकप होना है, 2018 में रशिया में और 2022 में कतर में, और फीफा का हेड़कोर्टर कहाँ पर है, जूरिक शहर जो स्विर्जर लेंड में है, भारत ने अभी वासेनार अर्रेंजमेंट को जॉइन कर लिया है, भारत कौन से नंबर का वो बना है, इसमें पार्टिसेपेंट मना जॉइन करने वाला कौन सा देश बना है, उस्ट्रिया की राजधानी है, और 1996 में बना था ये अर्रेंजमेंट, याद रखिए जो ये वासेनार है, ये एक जगा का नाम है, जो दाहैग में है, नेधरलेंड के अंदर, दाहैग वही जगा है, जहां इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिस का हेड़कोर्टर है, और इस मचली का वजन है 2300 किलो, और इसका नाम इनोंने रखा है मोला अलेक्जेंडरीनी ओशियन सनफिश, इसको पकड़ लिया है, देखे मचली दो तरह की होती है, एक जिने बोलते हैं ओस्टियो इचितिस और एक होती हैं कॉंड्री इचितिस, जिनको हम कार्टिलेज वाली मच मचली खोजी है और ये जापान के वज्ञानिकों ने खोजी है, जापान में एक उनिवरसिटी है जिसे हिरोशिमा उनिवरसिटी बोलते हैं, हिरोशिमा वही शहर है जहां पे अमरीका ने नुकलिर बम मारा था, हिरोशिमा और नागसाकी के उपर, ये जो मचली है ये इसे bump headed sunfish भी बोलते है bump headed sunfish और sunfish जो होती है ये समुद्र में सबसे बड़ी मचलिय होती है बतुग गतानी इनका निदन हो गया ये कौन है ये एक गुजराती business man है जो नायरोबी में पैदा हुए थे नायरोबी कीनिया की राजधानी है तो ये एक मशूर business man और ये जर्नलिस्ट भी थे तो आंजर है जर्नलिस्ट ये एक पतरकारिता में इन्होंने नाम कमाया मेंली बतुग गतानी 2017 का theme क्या था जो anti-corruption day यानि भरष्टचार विरोधी दिवस अंतराष्टी मनाए गया 9 December को इसका theme क्या था इसका theme था united against corruption for development, peace and security यानि हमें बरष्टाचार के विरोध एक जुठता दिखानी चाहिए विकास के लिए, शान्ती के लिए और सुरक्षा के लिए अपना पांचवा Ballon Door Award कि इसने जीता साल का सरवशिष्ट खिलाडी इनका नाम है Cristiano Ronaldo इन्होंने Messi और Neymar को हराया खेलते हैं जो Spain का क्लब है नेमार खेलते हैं Paris Saint German के लिए जो France का क्लब है और Lionel वैसी खेलते हैं Barcelona के लिए जो Spain के Catalonia का क्लब है इन में से कौन से राज्ये की सरकार है जिन्होंने एक Memorandum of Understanding sign करा है महशूर कंपनी, gadgets कंपनी Hewlett Packard HP के साथ अब ये Telemedicine में सहयोग करेगी इस राज्ये के साथ Telemedicine होता है जब जैसे गाओं बगारा में क्या होता है कि वहाँ पर डॉक्टर पहुंच नहीं सकते तो computer के थुरू या TV के थुरू डॉक्टर अपनी सेमाई देते हैं उसे बोलते है Telemedicine इसमें जो राज्ये जिसने HP के साथ agreement किया है वो है उत्तराखंड उत्तराखंड में है राजाजी Tiger Reserve, Jim Corbett Tiger Reserve भी है यहाँ पर और World Heritage Sites भी है यहाँ पर जैसे नंदा देवी है, Valley of Flowers है उत्तराखंड के मुखे मंत्री है, त्रिवेंदर सिंग, रावत राजधानी है देहरादून इन में से शिरलंका ने अपना कोच किसे बनाया है क्रिकेट के लिए ये पहले बांगलादेश के कोच भी रह चुके हैं इनका नाम है चंदी का हतुर हुरू सिंगा और शिरलंका की राजधानी है शिरी जैवर्द ने पूरी कोटे शिरलंका में चाइना ने बनाया है हमपन टोटा बंदरगा शिरलंका ने निन्यानमे साल के लिए किराय पे दे दिया है हमपन टोटा बंदरगा चाइना को और भारत ने बनाया है ट्रिन को माली नाम का बंदरगा शिरलंका में, यहां के राशपती है मैत्री पेला शिरी सेना, प्रधार मंत्री है रानिल विक्रम सिंगे कौन सी कंपनी है जिसने UN Women के साथ एक agreement करा है और साथ में मिलके इन्होंने We The Women नाम का एक दो दिवसिय इवेंट और्गिनाईज करा मुंबई में तो यह कौन सी कंपनी के सहयोग से हुआ, यह हुआ, फेस्बुक के सहयोग से फेस्बुक के जो CEO है, उनका नाम है Mark Zuckerberg और COO है Cheryl Sandberg फेस्बुक ने एक महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए बिजनेस में एक campaign स्टार्ट करा था जिसका नाम था She Means Business सुख रंजन, सेन गुपता का निदन हो गया, यह प्रसिद्ध क्या थे, यह एक जनलिस्ट थे, पत्रकार थे और अभी अगर पूछ ले, Press Trust of India के चेर्मेन कोन है, तो यह है, विवेक गोयन का विवेक गोयन का इन में से कौन सा देश है, जिसने अभी अभी अंतराष्ट्रिय सोलर अलायन्स, उसे जोइन किया है, इंटरनेशनल सोलर अलायन्स, याद रखिए, इंटरनेशनल सोलर अलायन्स का हेड़कॉाटर इंडिया में होगा, और इसे नरेंदर मोधी, और उस वक फ्रांस के जो र यहाँ पे होगा और यह भारत में हर्यारा में गुरू ग्राम में कितने मेडल भारत ने जीते रोट टू एशियन गेम्स 2018 यह इंडोनेशिया ओपन एक्वेटिक चेंपेंशिप हुई जो इंडोनेशिया की राजदानी जकारता में हुई जकारता आसियान कंट्रीज का सेक्रेटेरियट भी है तो यह भी आप याद रख सकते हैं भारत ने जीते छे मेडल छे मेडल जीते एक गोल्ड, तीन सिल्वर और दो कांसे यानि ब्रॉंज मेडल अभी अभी एक मिशन लॉंच करा है नेवी, एरफोर्स और कोस्ट गार्ड, उन्होंने आपस में मिलके यानि हम आपस में मिलेंगे और जो साइकलोन ओखी भारत में आया है उससे मच्छवारों को बचाएंगे इस मिशन का नाम क्या रखा है? इस मिशन का नाम है Operation Synergy Operation Synergy Synergy का मतलब ही होता है जब आपस में लोग मिलके काम करते हैं एक समंजस से होता है एक Synergy होती है एक आपस में Unity होती है उसको मोलते है और बहुत सारे जहाज है इनमें भारत के जो भाग ले रहे हैं जैसे भारत का जहाज है जिसका नाम है शार्दुल, निरिक्षक, खबरा, कलपेनी, इतियादी कौन सा शहर है जिसने त्री पक्षी वारता उसकी मेज़मानी करी यहाँ पे इंडिया और चाइना के विदेश मंतरी मिले थे तो यह काफी important है देखिए रशिया के विदेश मंतरी कौन है यह बहुत exam के लिए important है सर्जे लवरोव और चाइना के विदेश मंतरी कौन है इनका नाम है वैंग ई और भारत की सुष्मा सबराज है यह तिनों कहां मिले यह नई दिल्ली में अभी अभी मिले परधार मंतरी मोदी ने अभी-अभी जो जमीन भूमिगत जो पानी होता है तो हम उससे कैसे निपटे इसके उपर एक अंतराष्टे सम्मेलन हुआ वैसे हमारे Water Resources के मंतरी है नितिनगडकरी यह रोड ट्रांसपोर्ट के भी मंतरी यहीं है नागपूर से लोग सबहसांसद है इसका जो और्गनाईज हुआ वो हुआ नई दिल्ली के अंदर जो भारत की राजधानी है वहाँ पे और इसे National Institute of Hydrology रुड की और Central Ground Water Board ने मिलके मनाया 2017 का व्यास सम्मान किसे मिला है इन्होंने अपनी नोवल लिखी है जिसका नाम है दुखम सुखम दुखम सुखम किसने लिखी है ये लिखी है ममता कालिया ने और ममता कालिया को KK बिरला फाउंडेशन ने अवार्ड दिया है KK बिरला फाउंडेशन का अवार्ड है व्यास सम्मान 1991 में स्टार्ट हुआ था Three Gorges New Energy Corporation ने 151 million dollar की investment करी है दुनिया का सबसे बड़ा Floating Solar Power Project बनाया है चाइना में कहां पे बनाया है चाइना के कौन से शहर में इसका नाम है अनुही देखिए ये Three Gorges जो River है वहाँ पे Three Gorges Dam बनाया है जो दुनिया का सबसे बड़ा Hydro Electric Power Project है और अब चाइना ने Floating Solar Power Project बना दिया है ये भी दुनिया का सबसे बड़ा है 150 Megawatt शमता है इसकी और मई 2018 तक पूरा हो जाएगा भारत का सबसे बड़ा Floating Solar Power Plant कहां पे है वायानाड केरला में Health Mantralे जो है हमारा Health Ministry उन्होंने Door to Door Campaign स्टार्ट करा है भारत में किसकी समापती के लिए भारत से कौन सा डिजीज है जो हम मिटा देना चाहते हैं जिसके लिए हमने Door to Door Campaign स्टार्ट करा है ये डिजीज है Tuberculosis फेफणों का रोग है और 2025 तक हम इसे खतम कर देना चाहते हैं 2027 तक Malaria को खतम कर देना चाहते हैं इनका नाम है Professor M.S. स्वामी नाथन इन्हें भारत में हरित करांती का जनक बोलते हैं यानि Father of Green Revolution in India इन्हें बोलते हैं तमिल नाडू के जो गवर्नर है वो है बनवारी लाल पुरोहित याद रखिए और तमिल नाडू के जो मुख्यमंत्री है वो है एड़पड़ी पलना स्वामी राश्पती रामनात कोविंद ने Naval Maritime Aircraft Museum का उधगटन करा है अभी-अभी Naval Maritime Aircraft Museum हमारे नेवी के चीफ है Admiral Sunil Lamba कहां पे बना है ये ये बना है विशाखा पटनम के अंदर विशाखा पटनम है आंधर परदेश में भारत का सबसे साफ रेल्वे स्टेशन है विशाखा पटनम में तो ये भी याद रखिए इन में से कौन सा राज्य है जिसने Ease of Doing Business ranking की जो preliminary ranking है इस साल के लिए उसको top किया है तो ये है हर्याना और पिछले साल आंधर परदेश और तेलंगाना ने top किया था मिलके Ease of Doing Business में इन में से कौन सा देश है जिसने अपना पहला astronaut program शुरू करा है यानि अंतरिक्ष में shuttle भेजने के लिए पहला program स्टार्ट करा है ये है United Arab Emirates यानि UAE जिसकी राजधानी है Abu Dhabi Nomura Nomura ये एक Japan की credit rating agency है, finance company है उसने भारत की जो economy है क्या कहा है, हम कितना ग्रो करेंगे 2018 में, हम ग्रो करेंगे 7.5% और इसका headquarter है Nomura का Tokyo में कौन से राज्ये का cabinet है जिसने solar power policy बनाई है, जिसके तहत ये राज्ये 2021 तक 150 MW solar power और उडजा generate करना चाहता है ये policy बनाई है Goa ने और इस policy के तहत ये है कि अगर आप कोई solar power plant लगाना चाहते है तो 50% जो loan आप लेंगे वो interest free होगा MOHUA जो हमारा housing और urban development जो ministry है उसने एक implementation agreement sign करा है जर्मनी के GIZ के साथ sustainable urban transport के लिए कौन से शहर के लिए किया है ये कोई मटूर, भूवनेश्वर और कोची तीनों के लिए किया है तो answer is all of the above याद रखिए कोची, कोई मटूर और भूवनेश्वर KBC इनको smart city बना रहा है जर्मनी और चंडिगड, नागपुर और पुड़ू चेरी को बना रहा है France इन में से कौन से देश के वेग्यानिक हैं जिन्होंने excitonium नाम का एक नया matter खोजा है देखिए कितने matter होते हैं हम तो कहते हैं solid liquid gas त्री forms of matter हैं लेकिन एक अलग तरह का इन्होंने matter खोज दिया है जिसका नाम है excitonium तो ये कौन से country के वेग्यानिकों ने करा है ये करा है University of California and Illinois तो answer है अमरीका भारत और इस्राइल ये एक center of excellence in floriculture बना रहे हैं floriculture बोलते हैं जब आफ फूलों की खेती करते हैं उसे floriculture बोलते हैं इसके लिए एक center of excellence बनेगा Tamil Nadu के अंदर अगर पूछ रहे तमिलनाडू में कहा बनेगा तो तमिलनाडू में बनेगा थली नाम की जगा में और थली है Christian Giri जिले में Tamil Nadu में Christian Giri जिले में है थली Tamil Nadu में मुकुर्थी नाम का एक national park भी है और Gwindi national park भी है भारत नाट्यम बहुत मशूर निरते है तमिलनाडू का और इसराइल की बात करें तो यहां के परदान मंत्री है Benjamin Nathan याहू और दिली में तीन मूर्ती मार्ग का नाम इसराइल के हाइफा नाम पे रखा गया है हाइफा शहर के नाम पे और इससे पहले जो सबसे उचा था UK में वह था Mount Jackson लेकिन जो नया नापन हुआ है नई measurement हुई है उनके हिसाब से Mount Jackson से 55 मीटर उचा है और दुनिया का सबसे उचा पहाड़े Mount Everest 8848 मीटर यानि इसके धाई गुना लग बग Financial Services Commission कौन से देश का Financial Services Commission है इसको Port Blair के साथ Confuse मत करना Port Blair अनमानने को बार की राजधानी है इन में से किसे अपॉइंट करा है भारत ने महिला Boxing के लिए Performance Director ये विदेशी कोच है इटली के कोच है वैसे ही है इनका नाम है Rafaela Bergamasco RB आप ऐसे याद रख सकते हैं RB तो इने ये कोच बनाया है और ये काफी experience है तो हम Olympic में शायद पतक ले सके 46 वा Congress हुआ अंतराश्ट्री Hockey Federation का ये होगा 2018 में कहां पे ही होगा और आप जानते है Hockey World Cup भी भारत में खेला जाएगा ये भी आप जानते है भूबनेश्वर में खेला जाएगा और ये भी भारत में होगा ये होगा नई दिल्ली के अंदर और याद रखिए जो International Hockey Federation है भारत के जो पूर इंडियन होकी के चीफ है नरेंदर बत्रा वो इसके पहले non-European President बनाये गए थे कौन से भारत के युगल खिलाडी है इन्होंने युगल खिताब जीता है 15,000 डॉलर का ITF Future Tennis Tournament जो इजिप्ट की राजधानी केरों में हुआ कौन से भारत के Tennis के राड़ी ने मिलके जीता है दो ये जीता है आरेयन गोवीस और अर्जुन कधे ने कौन सा देश है जिसने बोधी पर्व नाम का त्योहार होस्ट करा है बिमस्टेक कंट्रीज ने मिलके मनाया ये बुद्धिस धर्म क्या जो संस्कृती है जो धर्वर है उसे एकनॉलिज करने के लिए बिमस्टेक में साथ देश हैं बंगाल की खाड़ी के आसपास बंगाल की खाड़ी में हमारा अनमा निकोबार आईलेंड भी है तो ये होस्ट हुआ नई दिली में तो ये होस्ट किया इंडिया ने और हमारे कल्चर मंत्री कौन है कल्चर मंत्री है दॉक्टर महेश शर्मा संस्कृति के लिए और परियतन के लिए है स्टेट बैंक ओफ इंडिया साथ वे नंबर पे आ गया है पहले नंबर पे को ने है? पहले नंबर पे है Reliance Industries इन्वे से एक जो हमारे Micro, Small or Medium Enterprises के लिए मंत्री है गिरीराज सिंग इन्होंने एक Public Procurement Portal शुरू करा है Public Procurement Portal ये होता है कि अगर कोई भी खरीद फरोख होती है तो वो इस वेबसाइट के थू होगी जिससे पारदरशिता आ सकेगी इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है MSME संबंद MSME संबंद National Green Tribunal यानि राश्ट्रिये हरित अधिकरन ने अभी-भी एक कमेटी बनाई है ये चेक करने के लिए कि कुल्लू और मनाली यहाँ पे 1700 जो होटल है उनकी जाच के लिए अब ये बताईए इसके अध्यक्ष कोन होंगे इसके अध्यक्ष तो होंगे National Green Tribunal के चेर्मेन जस्टिस स्वतंतर कुमार इन में से कौन सा शहर है जिसने 19 वा इन में से कौन सा शहर है जिसने ASEAN India Connectivity Summit को होस्ट किया इसका थीम था Powering Digital and Physical Linkages for Asia in the 21st Century यानि हम 21st 21 शताबदी में Asia महधूइप में Digital और Physical Linkages को कैसे Power कर सकते हैं और ASEAN में 10 मेंबर हैं 10 के 10 आ रहे हैं 26 जनवरी की जकारता में जो इंडोनेशा की राजधानी है ये भी नई दिल्ली के अंदर होस्ट किया गया Best Actor Award Critics के से मिला 23 स्टार स्क्रीन अवार्ड्स में ये मिला राजकुमार राओ को जो न्यूटन फिल्म में न्यूटन की भूमी का निभाई इनोंने और इस फिल्म के डिरेक्टर है अमित मसूरकर हलांकि ऑसकर से ये बहार हो गई है Best Film का अवार्ड भी मिला न्यूटन को Best Actress मिला विद्या बलान को Best Director मिला नितेश तिवारी को नितेश तिवारी ने दंगल फिल्म डिरेक्ट करी है जो महावीर फोगट के जीवन पर आधारित है आधिवासी महोटसव ये कौन से राज्जिय में अभी-अभी मनाया गया आधिवासी महोटसव और हमारे आधिवासी मंत्री कौन है जिसे बोलते है ट्राइबल वेलफेर के मंत्री वो है जुआल ओरम जुआल ओरम सुंदर गड़ उडिसा से लोग सभासांसद है ये मनाया गया चतियस गड़ में इसकी राजधानी है नया रायपूर याद रखिए रायपूर नहीं है नया रायपूर है और चतियस गड़ के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग है बलराम दास टंडन गवर्नर है इंद्रावती नेशल पार्क, गुरु घासी दास नेशल पार्क और कंगर घाटी नेशल पार्क यहाँ पर है 2017 ITF वर्ल्ड चैंपियन्स किसे किनका नाम आया है कौन है ITF वर्ल्ड चैंपियन्स 2017 के लिए तो मैन में है रफाइल नडाल और फीमेल में है गारबिन मुगुरूजा और दोनों ही है स्पेन के गारबिन मुगुरूजा और रफाइल नडाल कौन सा बैंक है जिसने नेशनलाइज़ बैंक कैटेगरी के अंदर FE Best Bank Award जीता है यानि इस बैंक को नेशनलाइज बैंक कैटेगरी के अंदर मिला है Best Bank Award तो ये कौन सा बैंक है ये बैंक है State Bank of India State Bank of India की पूर्व चेर्मेन थी अरुन्दती भटाचारिया अब है रजनीश कुमार याद रखिए अरुन्दती भटाचारिया को मिला है Banker of the Year का Award Banker of the Year और Lifetime Achievement Award मिला है उदे कोटक को जो कोटक महिंद्रा के चेर्मेन है याद रखिए और जो Private Sector Bank Award मिला है ये तो सरकारी Nationalized Bank कैटेगरी में मिला है तो Private Bank Best Bank Award किसे मिला है HDFC Bank को मिला है और Lifetime Achievement Award मिला है उदे कोटक को Banker of the Year मिला है अरुन धतिबटाचारिया को इसके अलावा Non-Banking Financial Company के लिए Best Award मिला है उजीवन Financial Services को और Mobile Banking Application का Award मिला है ICICI Bank को हमारे Foreign Secretary S.J.I.S. Shankar और हमारे Defense Secretary Sanjay Mitra इन्होंने पहला 2 Plus 2 Foreign Secretary और Defense Secretary डायलोग अभी अभी करा है कौन से देश के साथ करा है यह इन्होंने करा है Australia के साथ Australia Quad का हिस्सा भी है Japan और America के साथ मिलके Bronze Medal अभी अभी किस ने जीता भारत की तरफ से 10-meter Air Pistol Event जो 10th Asian Air Gun Championship वाको सिटी जैपैन में हुई यह जीता जित्तू राय ने जित्तू राय ने और Total मैंने बताया भारत ने 21 Medal जीते और जिनमें 6 Gold 8 Silver और 7 Bronze थे अंतराश्टिय मुद्राकोश यानि International Monetary Fund ने एक 44.5 Million Dollar का लोन देने का गोशना करी है कौन से देश को इस देश की राजधानी है Antana Narivo कौन सा देश है यह Madagaskar और International Monetary Fund का Heavy Quarter Washington DC में है और इसकी जो Managing Director है उनका नाम है Christine Lagarde कौन सा Railway Station है भारत का जो पहला Energy Efficient A1 केटेगरी का Railway Station बना है भारत का यह है कचेगुडा कचेगुडा Railway Station कहाँ पर यह कचेगुडा यह हैदराबाद में है जो तिलंगाना की राजधानी है इसने 100% Energy Efficiency अचीव कर लिए कौन सा देश है जिसने एक Joint Exercise करी अभी अभी North Korea की Missiles को रोकने के लिए यह अमरीका, South Korea और जापान ने मिलके करी है क्योंकि तीनों परभावित होंगे अगर North Korea जो है उसके South Korea और जापान तो Target में आते हैं अमरीका भी तक नहीं आता है लेकिन अगर North Korea ने ICBM Missile यानि Intercontinental Ballistic Missile बना ली तो फिर अमरीका की भी खेर नहीं UNESCO का Global Education Monitoring Report आया है 2017-18 उसके हिसाब से कितने भारतिये हैं जो अभी भी लिख और पढ़ नहीं सकते ना तो लिख सकते ना पढ़ सकते कितने भारतिये हैं भारतियों इनका नंबर है 26 करोड साथ लाग यानि 266 मिलियन भारतिये ना तो पढ़ सकते और ना लिख सकते एक चीज और UNESCO ने ये का है अगर भारत सिख्षा में अच्छा करना चाहता है तो कम से कम 4% of GDP सिख्षा पे खर्च करे भारत के कौन से वेटलिफ्टर हैं जो भारतोलन करते हैं जिन्होंने तीन नैशनल रिकॉर्ड बनाए अभी अभी 105 किलोग्राम से ज़्यादा भार वाली केटेगरी में ये IWF World Weight Lifting Championship हुई थी अनाहाइम अमरीका में क्या नाम इनका इनका नाम है गुरदीप सिंग ओवर ओली फिनिश करा है इन्होंने तेहरवे नमबर पे कौन सा शहर है जिसने M.O.U. साइन करा है C.40 नेटवर्क के साथ एर पोलुशन को रोखने के लिए ये किया है बैंगलूरू के बहुत सारे लेक्स भी खराब हो रहे है तो वायू और जल दोनों तरह के परदूशन से बैंगलूरू जो है ये तरस्त है और इन्होंने ये लंडन के जो मेर है साधिक खान उनके साथ साइन करा है और याद रखिये जो जो लंडन है यहाँ पे headquarter है Amnesty International का Asian Development Bank 346 million dollar का loan दे रहा है भारत में कौन से राज्य में road बनाने के लिए दे रहा है या जो already road बने हुए है उनके विकास के लिए दे रहा है उनके पुनर उनके नवीनी करने के लिए दे रहा है यहाँ पे 419 km के state highway बनाये जाएंगे उनको improve किया जाएगा यह स्टाज्य है करनाटक करनाटक में भारत में सबसे ज़्यादा elephant है और सबसे ज़्यादा यहाँ पे tiger है याद रखिए करनाटक का जो राजकिये पशु है वो भी elephant है पैरा sports foundation इंडिया के नए प्रेजिडेंट कौन बने है किने पॉइंट किया गया है इनका नाम है सरवेश कुमार तिवारी UN Mountain Partnership Global Meet यह कहां पे हुई अभी अभी यह हुई देहरादून में देहरादून जो उत्राखंड की राजधानी है और बहुत सारे परवतारोही पूरी दुनिया से यहाँ पर मिले भारतिय मूल के सौतंतरता सेनानी लालू चीबा इनका निधन हो गया यह कौन से देश से थे यह दक्षिन अफरीका से थे इसके राश्पती है जैकोब जूमा और दक्षिन अफरीका हमारे इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि यह ब्रिक्स का हिस्सा है हमारे हेल्थ मंत्री जेपी नद्दा इन्होंने अभी अभी अनाउंस करा है कि भारत ट्राकोमा से फ्री हो गया है यह ट्राकोमा जो है यह आँखों का रोग है यह किस से फैलता है यह बैक्टिरिया से फैलता है यह है ट्राकोमा और यह हमारी कॉर्णिया को अफेक्ट करता है और इसे अंधापन भी हो सकता है एक बैक्टिरिया है जिसका नाम है क्लेमाइडिया ट्राकोमाटिस उससे फैलता है यह कौन सा देश है जिसने यह लाओ कर दि करेगा अपनी मनी को ये तो कई बार countries export को रोकने के लिए भी depreciation करते हैं ये देश है पाकिस्तान पाकिस्तान है ये पाकिस्तान में सिंध की राजधानी है कराची और जो पंजाब है उसकी राजधानी है लाहूर राशपती रामनात कोविंद अभी अभी presidential colors award दिये है ये कौन सी भारत की सेना को दिये है ये दिये है सब मरीन यानि पंडूपी का जो आम है भारतिय नेवी का उसे दिये है क्योंकि इनकी golden jubli भी अभी अभी हुई है केरल की सरकार ने एक नया अध्यादेश पारित करा है इसमें जो शराब पिने वालों की age है पहले 21 साल का जो नौजवान है वो केरल में शराब पी सकता था अब इसको बढ़ा दिया है अब कितनी उम्र होनी चाहिए आपकी तब आप केरल में शराब पी सकते हैं इसको 21 से बढ़ा के कर दिया है 23 केरल के केरल के दो डांस है वैसे केरल के, केरल राज्ये के, एक तो है मोहीनी अटम, मोहीनी अटम और दूसरा है कथकली, इन में से कौन सा देश है जिसने इसरायल की राजधानी जैरुसिलम को अधिकरत कर दिया है, यानि उसे रेकगनाईज कर लिया है कि जैरुसिलम ही इसरायल की राजधानी है ये अमरीका ने ये हरकत करी है तो आंसर है अमरीका इसके बाद जो पीस प्रोसेस है वो काफी डिस्टर्ब हो गया है कई जंगा इसके खिलाफ प्रोटेस्ट ओठ रहे हैं International Day of Commemoration and Dignity of the Victims of the Crime of the Genocide of the Prevention of this Crime ये कब मनाया गया यानि जो बड़े लेवल पे जब किसी को मारा जाता है बहुत सारे लाखों लोगों को तो उसे जैनोसाइड बोलते हैं तो उसमें जो पीडित हुएं लोग उनकी याद के लिए और ये आगे से ना हो इसको सुनिश्चित करने के लिए एक संवेलन एक अंतराश्री दिवस भी होता है ये किस दिन मनाया जाता है ये 9 दिसंबर को मनाया जाता है इन में से कौन से राजे के मुख्य मंत्री है जिन्होंने पूरवशा फोक और ट्राइबल आर्ट म्यूजियम का उधगाटन करा ये बरकुल के अंदर बनाए तो ये बरकुल कहा है ये चिलका लेक के पास है ओडिसा के अंदर स्वान सर है ओडिसा और मुख्य मंत्री है नवीन पतनायक पार्टी का नामे बीजू जन्ता दल इंटरनेशनल माउंटेन डे अंतराष्ट्रिय परवत दिवस ये 2017 का किस दिर मनाया गया इसका थीम था माउंटेन अंडर प्रेशर, क्लाइमेट, हंगर एंड माइगरेशन जन्या के जो पहाड है उन पे काफी स्वक दबाब है क्लाइमेट की वज़े से हंगर और माइगरेशन की वज़े से तो ये मनाया गया 11 दिसंबर को और पंद्रवी एनिवरस्री थी माउंटेन पार्टनर्शिप की उसको सेलिबरेट किया गया दुनिया का सबसे बड़ा लिथियम आयन बैटरी इसने इलेक्रिसिटी देना स्टार्ट कर दिया है दक्षिन उस्टेलिया को यह किसने बनाया है यह प्रोजेक्ट यह बनाया है टेस्ला और नैयोन कंपनी मिलके है टेस्ला और नियोन कंपनी स्ट्रिया का सबसे है Morgan Stanley जो financial firm है इसने भारत का जो real GDP growth है वो कहा है कि वो भड़ेगा 2018 में इस साल 6.4% उनने project करा है अगले साल कितना करा है अगले साल करा है 7.5% और कहा है कि 2019 में और भी जादा होगा यानि 7.7% अभी अभी दुनिया का सबसे बड़ा जो automated container terminal है यानि स्वचलित बंदरगा है यहाँ पर container terminal यानि जो जहाज में जो vessels है उनकी loading और unloading जो होती है उसके लिए लेकिन इसका trial किया गया है भी अभी किया स्वचलित पूरी तरह से हो सकता है या नहीं कहां पर यह किया गया यह किया गया शंगहाई में शंगहाई चाइना में है देखिए शंगहाई में जो ब्रिक्स बैंक है न्यू डेवलप्मेंट बैंक उसका headquarter भी है कौन से राज्ये की सरकार ने announce करा है कि ग्राम पंचायत और अर्बन लोकल बोडीज जो प्लास्टिक मुक्त करेंगे उन्हें अवर्ड देंगे हम यह announce करा है महाराश्टर की सरकार ने इन में से कौन सा शहर है जो इंडिया ओपन इंटरनेशल बोक्सिंग टूर्नामेंट जो मैन वुमेन दोनों के लिए होगा 2018 में उसकी मेज़बानी करेगा यह है नई दिल्ली और बोक्सिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के प्रेजिरेंट है अजै सिंग वर्ल्ड अनर्जी एक्सेस रिपोर्ट आई है इंटरनेशल अनर्जी एजनसे की इसके हिसाब से भारत में सबको बिजली मिल जाएगी किस साल तक यह मिल जाएगी 2020 तक 2020 तक और हमारे पावर मंत्री को ने है आर के सिंग Forbes की लिस्ट आई है 2017 में सबस्यादा पैसा कमाने वाला musician कौन था इनका नाम है Diddy वैसे Diddy का असली नाम क्या है इनका असली नाम है Sean Combs इन्होंने कमाया 2017 में 130 मिलियन डॉलर यानि लगबग आप कह सकते हैं कि 800 करोड रुपे इन्होंने लगबग कमाये दूसरे नंबर पे थे Beyonce कौन सा बैंक है जिसने एक digital service launch करी है जो customers को public provident fund account online खुलवाएगी यह launch करा है ICICI bank ने इसकी president है चंदा कोचर तो यह था दूसरे हफते का भाग है questions की quality बहुत अच्छी थी पहले हफते में तो मैं आपको सचेत करता हूँ कि इस हफते से बहुत सारे questions आएंगे और यह वीडियो जितना हो सके friends के साथ share करिए उन्हें भी study IQ के बारे में बताइए और हम हमारी पूरी कोशिश रहती है कि कोई भी exam हो उसके हम question आप तक लेकर आएं याद रखिए चंडीगड police का जो exam होगा उसके लिए भी मैं विशेष चंडीगड के आपके लिए question लेकर आऊँगा Thanks for watching